तो हम लोग पार्ट टू में देखेंगे कि जब सल जब अंकित ड्राइवर अंकल के बेटे को देखता है तो वो बहुत ही खुश होता है, उसके बाद क्या होता है। तो अंकित है जो वो ड्राइवर अंकल के बेटे से सवाल करता है, क्या नाम है तुम्हारा? अंकित ने पूछा। तो अंकित पूछता है, क्या नाम है तुम्हारा? सलीम, उसने हकलाते हुए कहा। कौन सी कक्षा में पढ़ते हो? सलीम कुछ नहीं बोला तो ड्राइवर अंकल ने बोला, बताया, बेटा सलीम को हकलाने की बीमारी है, उसे पढ़ने लिखने में कठिनाइयाँ होती हैं। वैसे भी हमारे पास इतना पैसा नहीं है कि हम इसकी पढ़ाई पर खर्चा कर सकें। ड्राइवर अंकल की बात सुनकर अंकित सन्न रह गया। बोला, नहीं अंकल, सलीम को हमारे प्रेम और सहारे की ज़रूरत है। सभी बच्चे एक से नहीं होते। अंकित ने मन में निश्चय किया कि वह सलीम की अवश्य की अवश्य सहायता करेगा। उसने सलीम से पूछा, क्या तुम पढ़ना चाहोगे? तो यहाँ पर अंकित जो है वो उससे अहमद के बेटे से पूछता है, तुम्हारा नाम क्या है? वो बताता है कि मेरा सलीम नाम है। तो सलीम जब हकलाता है तो अंकित फिर वो सवाल करता है कि किस कक्षा में पढ़ते हो? तो वो कहता है, वो कुछ नहीं कहता है, बल्कि उसके पिता कहते हैं कि ये इसे हकलाने की बीमारी है, इसलिए हम लोग इसको विद्यालय नहीं भेजते हैं और उनकी इतनी हैसियत भी नहीं है कि वे अपने बच्चे को कोई स्कूल में दाखिला दिलवा सके। इस पर अंकित जो है वो निश्चय कर लेता है कि उसे वह विद्यालय अवश्य ही भेजेगा। हाँ भैया, मैं आपको जब भी स्कूल जाते हुए देखता हूँ तो मेरा मन भी स्कूल जाने के लिए करता है। परंतु सलीम ने हकलाते हुए कहा। यह कहकर सलीम की आँखें भर आई। अंकित ने धीरे से उसके कंधे पर हाथ रखा। तब तक घर जा, घर आ गया था। अंकित ने हाथ मिला हिलाकर सलीम से विदा ली। घर आकर अंकित ने अपने माता-पिता को सलीम के बारे में बताया और कहा, क्या हम सलीम की सहायता कर सकते हैं?
उन्होंने प्यार से अंकित के सिर पर हाथ फेरते हुए कहा, अंकित, तुम्हारा विचार बहुत अच्छा है। हम अवश्य ही सलीम की सहायता करेंगे। तो यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि अंकित जो है, वह सलीम की सहायता करने का निश्चय कर लेता है, लेकिन वह भी एक विद्यार्थी है। उससे अकेले में यह कार्य सफल नहीं होगा। इसलिए वह अपने माता पिता से इस विषय में बात करता है और उसके माता पिता भी उसके लिए तैयार हो जाते हैं। अब देखें आगे। अगले दिन अंकित के माता पिता ने सलीम का दाखिला पास में ही एक विद्यालय में करा दी। अंकित ने भी अपने जेब खर्च के जोड़े हुए पैस, पैसों से सलीम के लिए किताबें, कॉपियाँ और विद्यालय की यूनिफॉर्म लाकर दी। अंकित के मन में सहाय, सहयोग की भावना को देखकर उसके माता पिता गदगद हो उठे। उन्होंने अंकित की पीठ थपथपाई, अंकित की पीठ थपथपाई। अब सलीम तो जा, अब सलीम विद्यालय तो जाने लगा, पर झिझक और भय का राक्षस राक्षस उसे आगे नहीं आ, बढ़ने दे रहा था। एक दिन विद्यालय से घर आते हुए अंकित ने देखा कि सलीम बहुत उदास है और उसकी किताब नीचे रखी हुई है। वह सलीम के पास रुक गया। उसने किताब उठाकर सही जगह पर रखी और प्यार से बोला, सलीम, क्या बात है? तुम क्यों पर तुम परेशान क्यों हो रहे हो? तो यहाँ पर हम लोग देखते हैं कि अंकित के माता पिता सलीम का दाखिला विद्यालय में करा देते हैं और उसके लिए यूनिफॉर्म वगैरह अंकित अपने जेब खर्च में से पूरा करता है, खरीद देता है। और यह देखकर अंकित के माता पिता बहुत ही गदगद हो जाते हैं। गदगद मतलब बहुत ही खुश होना। और आ, फिर भी जब सलीम विद्यालय जाने लगता है तो उसे झिझक की जो बीमारी थी उसके कारण वह अपने विद्यालय में अपनी कक्षा में सामने आने से हिचकिचाता है। तो आज के लिए इतना ही। धन्यवाद।